Shaadiyon Wali Mix Veg की सब्जी। तो देखिए ये सब्जी हम लोग अक्सर शादियों में खाते हैं और सबको बहुत ही पसंद आती है। तो इसके लिए मैंने फूल गोभी, आलू और मटर और टमाटर, अदरक, हरी मिर्च का यूज़ किया है। तो चलिए हम लोग बनाते हैं ये सब्जी। तो मटर को मैंने बॉईल कर लिया है, आलू और गोभी को काट के पीसेस में धो के रख लिया है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने जो है एक कढ़ाई में ऑयल रख दिया है। तो पहले सारी सब्जियों को जो है हम डीप फ्राई करेंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें डालेंगे सबसे पहले अपनी गोभी। तो गोभी को जो है डालेंगे तो ऑयल का टेम्परेचर हमारा जो है बहुत हाई नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत हाई टेम्परेचर पे अगर हम लोग गोभी को तलते हैं तो वो अंदर से कच्ची रह जाती है, क्योंकि सब्जियों के अंदर अपना पानी होता है जो कि मॉइस्चर रिलीज़ करता है। तो इसलिए बहुत हाई टेम्परेचर पे भी इसको नहीं तलना है और बहुत लो टेम्परेचर पे भी नहीं तलना है, नहीं तो सब्जी हमारी बिल्कुल गल जाएगी और कच्ची कच्ची सी लगेगी, नहीं पिचकी पिचकी सी लगेगी, तो इसमें मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो इसको आपको मीडियम फ्लेम पे ही आपको इसको फ्राई करना है। तो ये देखिए हमारी गोभी फ्राई हो रही है। तो इसको पलट पलट के फ्राई करेंगे गोभी को हम लोग। तो देखिए ये हमारी गोभी फ्राई हो गई है। इसी तरीके का सुनहरा गोल्डन कलर आपको लाना है गोभी का, और अब हम लोग इसको निकाल लेंगे। हमारी गोभी बिल्कुल ही फ्राई हो गई है ये। और जब हमारी गोभी फ्राई हो जाएगी तो इसी पे हम लोग हाई फ्लेम पे आलू को तलेंगे। आलू को आप लोग हाई फ्लेम पे तल सकते हैं, क्योंकि आलू जो है जल्दी से पक जाता है, इसमें बहुत टाइम नहीं लगता है। तो हमारी गोभी अब निकल गई है, अब हम इसमें अपना आलू डालेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम लोग इसमें आलू डाल देंगे। आलू को मैंने इस तरीके से लंबे लंबे पीसेस में काटा है, आप भी इसी तरीके से काटिएगा। तो मिक्स वेज की सब्जी में आलू इसी तरीके से कटता है। तो आलू को भी हम लोग गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। एक अच्छा सा सुनहरा कलर आएगा इसमें आलू का, तभी हम लोग इसको निकालेंगे पलट पलट के इसी तरीके से। और मैंने इसमें फ्राई करते समय ना गोभी में ना आलू में कोई नमक वगैरह नहीं डाला है। नमक डालेंगे तो भी सब्जी जो है सॉफ्ट हो जाएगी और इतनी अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए इस तरीके से हम लोग को आलू को फ्राई करना है। अभी थोड़ा सा और टाइम लगेगा, अभी थोड़ा सा कलर इसमें और आने देंगे और उसके बाद हम लोग इसको निकालेंगे। थोड़ा गोल्डन कलर आएगा इसमें आलू का, तभी हम लोग इसको निकालेंगे। तो ये देखिए हमारे आलू का कलर बिल्कुल परफेक्ट आ गया। अब हम लोग इसको निकाल लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार होती है। आप लोग इसको इस मौसम में, अभी इस मौसम में गोभी मटर वगैरह आ रहा है, आप लोग इसको बनाइएगा ज़रूर। तो देखिए हमारे आलू फ्राई हो गए, अब हम लोग इसको निकाल लेते हैं। और मैंने क्या किया था, टमाटर को, दो तीन टमाटर को, अदरक को और हरी मिर्च को आ, मैंने मिक्सी में पीस करके एक फाइन पेस्ट बना लिया था, तो मैं इसमें वही यूज़ करूँगी। तो चलिए देखते बनाते हैं कैसे बनती है। ये देखिए आलू और गोभी मैंने दोनों निकाल के फ्राई करके रख ली हैं। तो अब हम लोग इसकी ग्रेवी बनाएंगे। तो देखिए मैंने ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल जब गरम हो जाएगा तो मैं वही टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का इसमें पेस्ट डाल दूँगी और इसको हम लोग भूनेंगे अच्छी तरीके से।
ये देखिए, इस तरीके से इसको भूनेंगे जब तक इसका ऑयल ना रिलीज़ हो जाए। ये हमारा टमाटर अच्छे से भुन गया है। तो अब हम लोग इसमें क्या करेंगे, अपने कुछ सूखे पिसे हुए मसाले डाल देंगे। मैंने इसमें लाल मिर्च डाली है, हल्दी डाली है, धनिया डाली है, वही जो डेली के मसाले होते हैं, धनिया मैंने थोड़ी ज़्यादा डाली है इसमें, दो चम्मच करीब डाली है। और एक मेन इंग्रेडिएंट इसमें डाला है, वो है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से ही इसका टेस्ट बहुत लाजवाब आता है और बिल्कुल शादियों जैसा फ्लेवर आने लगता है इस सब्ज़ी में। तो इसको भी आप ज़रूर डालिएगा और अब इसको फिर से भूनेंगे। तो अब इसके बाद क्या किया है, मैंने जो है इसमें फ्रेश मटर को है बॉईल करके डाला है। अगर आपके पास फ्रेश मटर ना हो तो आप ये जो फ्रोज़न वाले सफल वगैरह के मटर होते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने फ्रेश मटर को बॉईल करके इसमें डाला है और इसको अच्छे से भूनेंगे अब मटर के साथ, ताकि इसमें मटर थोड़ा सा गल जाए। थोड़ा सा गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। मैंने इसमें थोड़ा नमक डाल दिया है ताकि मटर और ये सब गल जाए हमारा टमाटर के साथ। और जब मटर हमारा गल जाएगा तो इसमें जो है मैंने जो सब्जियां फ्राई करके रखी थी, गोभी और आलू, वो भी डाल दूंगी इसके अंदर और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए हमारा टमाटर वमाटर सब भुन गया अच्छी तरीके से, मटर भी गल गए हैं। अब गोभी आलू मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो भी मैंने इसमें मसाले वगैरह डाले थे सब इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं, आलू और उसमें चले जाएं गोभी के अंदर। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है, लटपटी सी, पराठे, पूड़ी, रोटी सबके साथ ही ये अच्छी लगती है। और इस सब्ज़ी को अक्सर हम लोग शादियों में एंजॉय करते हैं। अब आप लोग इसको घर पे भी बना के खा सकते हैं। मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने इसमें नमक डाल दिया है, थोड़ा गरम मसाला डाल दिया है, जीरा पाउडर डाल दिया है, ला, लाल मिर्च डाल दिया है और थोड़ा सा मैं इसके ऊपर हरा धनिया डाल दूँगी। हरे धनिया से भी इस सब्ज़ी की खुशबू बहुत बढ़ जाती है। तो चलिए आप सबको मिक्स कर लेते हैं अच्छे तरीके से। तो ये देखिए हमारी मज़ेदार मिक्स वेज की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फ्रेंड्स रिलेटिव के साथ इसको शेयर करिएगा। वीडियोस में कुछ कमी या कुछ आपको बताना हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। और फिर मिलूँगी आपसे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई जानकारी के साथ और किसी नई रेसिपी के साथ। तो until then bye, take care.